Hey kids, hello everyone. तो अब हम लोग पहुंच गए हैं The Four Puppets के फाइनल पार्ट में, पार्ट थ्री। पार्ट टू तक हमने देखा कि किस तरह से अंग जो अपने फादर के का काम उनको बहुत ही बोरिंग लगता था और वो उस काम को छोड़ करके अपनी किस्मत आजमाने को निकला और उन चार पपेट्स के सहारे, चारों का यूज़ किया अब तक नहीं, अभी तक सिर्फ दो पपेट्स का यूज़ किया वो, और उनकी मदद से वो बहुत अमीर मर्चेंट बन गया, बहुत ही अमीर व्यापारी बन गया और उसे एक लड़की माला से प्यार भी हो गया। लेकिन माला उससे काफ़ी नाराज़ रहती है। क्यों? क्योंकि वो उसे एक चोर समझती है जिसने जब वो अपने फादर से मिलने जा रही थी उस समय उसका पूरा धन दौलत लूट लिया और माला को भी अपने पास कैद करके रखा है। तो अब हम लोग इस पार्ट में देखेंगे कि माला का नाराजगी जो अंग पर था वो ख़त्म हुआ या नहीं, या फिर क्या हुआ। चलिए तो उससे पहले हम लोग पहले रिकैप कर लेते हैं कंप्रीहेंशन चेक के क्वेश्चन से। Where was Mala going? Mala कहाँ जा रही थी? Mala was going to meet her father. Mala अपने फादर से मिलने जा रही थी। Second question, what advice did the sorcerer give Ang? Ang को उस सॉर्सरर ने यानी वो जादूगर ने क्या सलाह दिया? The sorcerer advised Ang to learn the secrets of nature. उसको नेचर का रहस्य सीखने को कहा, as which is the best land for farming and which mountains held gold and silver. And further, sorcerer told that knowledge is power. और आगे सॉर्सरर ने अंग को बताया कि नॉलेज ही पावर है। Third question, who helped Ang to become rich? Rich बनने के लिए, अमीर बनने के लिए अंग का मदद किसने किया? Yes, sorcerer and the ogre. इन दोनों की मदद से वो अमीर बना। Fourth question, Ang became rich. अब अंग अमीर बन गया। Yet he was unhappy. लेकिन फिर भी वो खुश नहीं था। वाई? क्यों? Ang became rich but he was not happy because Mala was still not talking to him and he loved her. चूँकि अंग को माला से प्यार हो गया था और माला अभी भी उससे बात नहीं कर रही थी, इसलिए अंग खुश नहीं था। तो बच्चों, इस पार्ट में हम लोग देखेंगे कि क्या माला जो रूठी हुई थी अंग से, अब वो मानी या नहीं, उससे बात की या नहीं वो? या फिर जो उसके फादर, माला अपने फादर से मिलने जा रही थी तो उसके फादर ने माला को ढूंढ लिया क्या? या फिर माला भाग गई? या फिर अंग ही हार मान करके माला को उसके फादर के पास पहुँचा दिया? चलिए देखते हैं, इन सवालों के जवाब हमें इस पार्ट थ्री को पढ़ के मिल जाएगा। वन डे, एक दिन क्या हुआ, he placed before her a head dress fit for a queen. फिर एक दिन अंग ने क्या किया कि माला के लिए एक बहुत ही खूबसूरत, जो रानी महारानी पहना करती हैं, वैसा ही बहुत ही प्यारा सा ड्रेस लेकर के आया। The heavy gold was set with dozens of large rubies, sapphires and emeralds. और उस ड्रेस में बहुत ही खूबसूरती से सोने की कारीगरी थी और बड़े-बड़े उसमें माणिक, पन्ना, हीरा, नीलम सब उसमें लगा हुआ था। The magnificent piece had cost Ang a lot of wealth. वो बेशकीमती, वो ज़बरदस्त खूबसूरत सा ड्रेस लाने के लिए अंग ने काफ़ी पैसे खर्च किए थे। Mala took one look and pushed it away. तो माला के पास जब वो ड्रेस को अंग ले करके आया तो माला ने सिर्फ उस ड्रेस को एक झलक देखा और उसे पीछे धकेल दिया उस ड्रेस को। यानी अभी भी माला नाराज ही थी। अंग कुछ भी कर रहा था लेकिन माला को इन सब का कुछ प्रभाव नहीं पड़ रहा था, उसे कुछ भी पसंद नहीं आ रहा था, अंग कुछ भी कर रहा था। तो ये देख करके अंग वाज हार्ट ब्रोकन, अंग का दिल टूट गया। He said, अंग ने कहा, don't you know I love you, क्या तुम नहीं जानती मैं तुमसे प्यार करता हूँ। But she only glared at him and said not a word. लेकिन सिर्फ उसके अंग के जवाब में माला ने अंग को देखा, घूरा और उसने एक शब्द भी नहीं कहा। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह को Ang went to the puppets. Ang puppets के पास गया, कठपुतलियों के पास गया। उनका अपना अपना रूम था उस पैलेस में। एंड स्पोक टू ओगर, और ओगर और सॉर्सरर से बात किया, यानी उस दानव और उस जादूगर से, जिन दोनों की सहायता से वो इतना अमीर बना था।
कहा कि Mala's father must now be very poor. अब तो माला के फादर बहुत गरीब हो गए होंगे। While I have more than I need, क्योंकि अब मेरे पास जितना मुझे चाहिए था उससे कहीं ज़्यादा है। I will help Mala find him so I can pay him for what I took. तो अब मैं माला की मदद करूँगा उसके फादर को ढूँढने के लिए, ताकि मैंने उसके फादर से जो कुछ भी लिया था वो सब उसे वापस कर दूँ। Maybe then she'll speak to me and even learn to love me. शायद तब जा कर के वो मुझसे बात करेगी या फिर हो सकता है उसे भी मुझसे प्यार हो जाए। तो इस पर ओगर ने कहा, अ टेरिबल आइडिया, ये बहुत ही बकवास आइडिया है। You should never give up what is yours, you are just being weak. तुम्हें बिल्कुल भी जो तुम्हारा है वो किसी को नहीं देना चाहिए, तुम अभी कमज़ोर हो रहे हो। तो सॉर्सरर ने कहा, बिसाइड्स, इसके अलावा, you are to late, अभी तुम काफ़ी लेट हो गए हो ऐसा करने के लिए। Mala ran away last night, पिछली रात को ही माला भाग गई। तो बच्चों यहाँ पर माला हार मान करके भाग गई, अंग के चंगुल से निकल गई अब वो। तो अंग ने कहा, व्हाट, क्या? He rushed through the palace but Mala was nowhere to be found. वो दौड़ करके पैलेस में गया लेकिन माला उसे कहीं भी नहीं मिली। Ang returned to the puppet's room in despair. अब परेशानी में अंग वापस उन पपेट्स के रूम में आया और कहा, What good is all my wealth if I have lost what I care for most. अब इतना धन दौलत का क्या फ़ायदा जब मैं जो, जो मुझे सबसे कीमती था, सबसे प्यारा था, वही मैंने खो दिया। For once the ogre and sorcerer were silent and still. और अभी इस बार इसका जवाब सॉर्सरर और ओगर के पास नहीं था, वो दोनों बिल्कुल खामोश रहे। Then Ang remembered there was one puppet he had never called on. तब अंग को याद आया कि ऐसा एक पपेट है जिसको उसने अभी तक नहीं बुलाया है। He turned to the holy hermit. फिर अंग ने टर्न किया होली हर्मिट की ओर और उससे पूछा, tell me why has everything gone wrong. तो मुझे बताओ हर्मिट कि सब कुछ गलत क्यों हो रहा है। The puppet came to life. ये सुन करके पपेट जो है वो भी जीवन में आ गया, यानी वो भी बिल्कुल ज़िंदा हो गया और उसने कहा, Ang you imagine that wealth brings happiness. Ang, तुमने देखा, तुम ये इमेजिन कर सकते हो कि वेल्थ, धन दौलत खुशियाँ लाता है। But true happiness comes only from goodness. लेकिन सच्चा खुशी जो है वो सिर्फ और सिर्फ अच्छाई से ही आता है। What is important is not what you have but what you do with it. ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि तुम्हारे पास क्या है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि तुम उसका जो तुम्हारे पास है उससे तुम क्या करते हो। The king of the gods then came to life. और फिर इसके बाद किंग ऑफ गॉड्स भी लाइफ में आ गए, वो भी जीवंत हो गए। And stood beside the hermit, और हर्मिट के बगल में खड़े हो गए। And you forgot what your father told you Ang. और फिर किंग ऑफ गॉड्स ने कहा, तुम भूल गए कि तुम्हारे पिताजी ने जब तुम घर से निकल रहे थे उस समय क्या कहा था। Strength and knowledge are useful. कहा था strength and knowledge are useful but they must always serve wisdom and goodness. ताकत और ज्ञान लाभदायक है, ज़रूरी है, लेकिन ताकत और ज्ञान को हमेशा बुद्धिमानी और अच्छाई से ही सर्व करना चाहिए, करना चाहिए उसे काम। I won't forget again said Ang. Ang ने कहा, मैं इस चीज़ को फिर दोबारा नहीं भूलूंगा। फ्रॉम that day on, और उस दिन के बाद से Ang used his wealth and his talents to do good. उस दिन के बाद से अंग अपना धन दौलत को अच्छाई करने के लिए ही वेस्ट करता था, यूज करता था, इस्तेमाल करता था। He built a splendid holy pagoda. और उसने बहुत ही खूबसूरत, बहुत आलीशान पवित्र पगोडा बनवाया। पगोडा ये है जो यहाँ पर बौद्ध भिक्षुओं का पवित्र स्थल, जो म्यांमार में इसे पगोडा के नाम से जानते हैं। And offered food and shelter to those who visited the shrine. Shrine क्या है? वो पवित्र स्थल। चलिए हम लोग इस बारे में भी थोड़ा सा जानकारी ले ले बच्चों कि पगोडा क्या होता है। ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं ये पगोडा है और ये जो पूरा उसके सामने का एरिया है ये भी एक पवित्र स्थल है, तीर्थ स्थल है। जो भी उस तीर्थ, तीर्थ स्थल में आते थे, उस पगोडा में आते थे, उनको अंग फूड एंड शेल्टर यानी खाना, भोजन और रहने के लिए छत देता था।
One day among the visitors एक दिन उन यात्रियों में से ही अंग व Ang saw a young woman अंग ने एक यंग, एक जवान लेडी को देखा। ही न्यू वेल जिसको वो अच्छी तरह से जानता था। An older man stood beside her और एक बूढ़ा आदमी उसके बगल में खड़ा था। Both of them wearing humble clothes दोनों बहुत ही सोबर कपड़े पहने हुए थे। जैसे ही उनको अंग ने देखा तो अंग चिल्लाया, माला! वो माला थी। He rushed over to the startled young woman and knelt before her puzzled father. वो दौड़ करके उनके पास गया और उनके पिता, जिनको इसकी कुछ भी जानकारी नहीं थी, उनके सामने घुटनों में आ गया और कहा, Sir I have done you great wrong. मैंने आपसे बहुत बुरा किया। I beg your forgiveness. मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ। All I have is yours. जो कुछ भी मेरे पास है वो सब कुछ आपका है। And I give it up gladly. और मैं ये बहुत ही खुशी खुशी आपको दे देता हूँ, ये सब कुछ छोड़ रहा हूँ। I will be content to return to my village and make puppets. मैं अब मैंने ये तय कर लिया है कि मैं वापस अपने गांव जाऊंगा और मैं कठपुतली बनाऊंगा। ये देखिए किस तरह से माला वहाँ उस पवित्र स्थल पगोडा में आई थी और उसको देख करके अंग दौड़े उन, उनके पास आया और अब उनके फादर से बात कर रहा है। फिर माला ने बहुत ही सॉफ्टली, बहुत धीरे से अपने फादर को कहा, फादर this is अंग, ये अंग है, बट he has changed, लेकिन अभी ये बिल्कुल पूरी तरह से ये बदल चुका है। So it would seem, said her father. तो उसके फादर ने कहा, हाँ वो तो दिख रहा है। And if so it would be a shame to let go of a young man of such talent. और अगर ऐसा है, अगर अंग चेंज हो गया है, बदल ही गया है, तो ये बहुत ही शर्मिंदगी वाली बात होगी कि हम इस तरह के टैलेंटेड यंग मैन को छोड़ दे रहे हैं, कि हम उनको इग्नोर कर दे रहे हैं, जाने देंगे तो। परहैप्स शायद he would like to work for me and live with us in the palace. शायद वो मेरे लिए काम करना चाहेगा और हमारे साथ वो पैलेस में रहेगा। So Ang became the merchant's assistant. तो अब वो अंग जो है उस व्यापारी का असिस्टेंट बन गया and before long his partner और बहुत लंबे समय तक उस व्यापारी का पार्टनर रहा, यानी माला के फादर का पार्टनर रहा। And when Mala's heart was won और जब उसने माला का दिल जीत लिया his son in law तो उस आ, माला के फादर का सन इन लॉ बन गया, यानी माला से उसकी शादी हो गई। तो बच्चों, कैसा लगा ये कहानी? और ये कंप्रीहेंशन चेक थ्री का आंसर्स जो आपको लिखने हैं। What did Mala do with the head dress given to her by Ang Ang ने जो माला के लिए खूबसूरत सा ड्रेस लाया था, उसका माला ने क्या किया? पहन लिया था? नहीं ना? हाँ। Which puppet did Ang call on last सबसे आखिर में किस पपेट को अंग ने बुलाया? Yes the holy hermit number three who was the young woman who came to the pagoda वो यंग वुमेन कौन थी जो पगोडा में आई थी? माला that is माला। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसा लगा? आपसे कुछ सीखे कि नहीं? हाँ कि हमें हमेशा अगर हमारे पास ज्ञान है, ताकत है तो हमें उस ज्ञान और ताकत का बुद्धिमानी और अच्छाई से ही इस्तेमाल करना चाहिए। Thank you all of you.